हेला एवरीवन यू आर वाचिंग ग्राशी एंट साची क्रेशन्स पिछले वीडियो में हमने सैटन देखा था और आध हम यूरेनस के बारे में डिसकस करेंगे यह है यूरेनस यानी अरून दर साइड़ेज प्लानेट इस इस साइड़ेज प्लानेट इसलिए कहते हैं क्यो हमारी अर्थ से बहुत बड़ा है इतना बड़ा की 63 अर्थ मिला दो तब चाकर एक यूरेनस बनेगा यूरेनस एप्रोक्स 2.9 बिलियन किलोमिटर फार फ्राम दे सन यानी 290 करोड किलोमिटर दूर जैसे हमारी अर्थ को संट के रौन जक्कर लगाने में एक साल लगता है वैसे ही यूरेनस को हमारे यहां के 84 साल लगते है यानी यूरेनस का एक साल प्रिथ्वी के 84 साल के बराबर है इट टेक्स 17 आवर्स तो रोटेन ओन इट्स ओन एक्सिस मतलब यूरेनस का एक दिन लगपक 17 गंटे का होता है वैक्यानिकों ने अब तक यूरेनस पार सिर्फ एक ही स्पेस्क्राफ्ट फीजा है यूरेनस फॉस प्लैनेट है जिसको टेरिसकॉप से खुजा गया था 1781 में यूरेनस और नेप्चुन दोनों आइस जाइंट है उन्हें आइस जाइंट इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो दोनों सबसे ठंडे हैं और बड़े भी है यहाँ टेंपरेचर माइनस में ही रहता है ऐसे तो इस पूरे सोलार सिस्टेम में नेप्चुन सबसे ठंडा है लेकिन सबसे कम टेंपरेचर का रिकॉर्ड गिरनस पे ही है माइनस 224 डिग्री शेल्शियस इसलिए यहाँ भी लाइफ पॉसिबल नहीं अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आये हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब किये और बेल आइकन को दबाईए और हाँ हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना हम जल्दी मिलेंगे ओके बाई झाल झाल